दोस्तों, श्री अयोध्या जी में कनक भवन और हनुमानगढ़ी के बीच में एक आश्रम है जिसे बड़ी जगह और दशरथ महल के नाम से भी जाना जाता है। वहाँ पर एक संत हुआ करते थे जिनका नाम था राम प्रसाद। हाय गाइस, मैं हूँ शिव और ये अद्भुत प्रसंग हम सबके लिए। पर डे जो भी मंदिर में चढ़ावा आता था वो एक बनिया के यहाँ, जिसका नाम था पलटू बनिया, उनके यहाँ भिजवा देते थे। उसी धन से जो भी राशन आ जाए उसका प्रसाद बना के भगवान को भोग लगाते थे और वहाँ पर रहने वाले आश्रम में सभी साधु संत भी खाते थे। दोस्तों, एक बार प्रभु की ऐसी लीला हुई कि मंदिर में कुछ चढ़ावा आया ही नहीं। अब इन साधुओं के पास कुछ थोड़ा और जोड़ा गांठ तो रहता नहीं है, तो क्या किया जाए। कोई उपाय न देखते हुए श्री राम प्रसाद जी ने दो साधुओं को पलटू बनिया के पास ये कहला के भेजा कि आज को चढ़ावा आया नहीं है, थोड़ा सा राशन उधार दे दो, कम से कम भगवान को तो भोग लग जाए। पलटू बनिया ने जब ये सुना तो उसे ये कह के मना कर दिया कि मेरा और महंत जी का लेन देन तो नगद का है, मैं उधार में कुछ नहीं दे पाऊंगा। जब ये बात राम प्रसाद जी को मालूम पड़ी तो राम प्रसाद जी ने कहा कि चलो भगवान की इच्छा है, और उन्होंने भगवान को पानी का भोग लगाया और वहाँ पर उपस्थित सभी साधु संतों ने भी पानी पी के सो गए। दोस्तों, उस मंदिर का नियम था कि शयन करते समय भगवान को एक बड़ा और सुंदर सा पीताम्बरा ओढ़ाया जाता था तथा शयन आरती के बाद श्री राम प्रसाद जी नित्य करीब 1 घंटा बैठकर भगवान को भजन सुनाते थे। पूरे दिन के भूखे राम प्रसाद जी बैठे भजन गाते रहे और नियम पूरा करके सोने चले गए। दोस्तों, धीरे धीरे करके अब रात बीतने लगी तो आधी रात को पलटू बनिया का दरवाज़ा किसी ने खटखटाया। अब पलटू बनिया घबरा गया और वो सोचने लगा कि इतनी रात तो कौन आ सकता है। जब उसने आवाज़ अच्छे से सुनी तो उसे मालूम पड़ा कि कुछ बच्चे दरवाजे के पास शोर मचा रहे हैं। अब दरवाजे के पास से आवाज़ आई, अरे पलटू, अरे पलटू सेठ, दरवाज़ा खोल। अब पलटू सेठ हड़बड़ा कर उठा और हींचते हुए दरवाजे के पास गया और सोचा कि ये बच्चे बहुत ज़्यादा शरारत कर रहे हैं, अभी मैं इनको डांट लगाता हूँ। दोस्तों, पलटू बनिया ने दरवाज़ा खोल के देखा तो चार लड़के जिनकी आयु 12 वर्ष से कम थी, वो चारों पीताम्बरा ओढ़े खड़े थे। उन चारों की छवि इतनी मनमोहन और लुभावनी थी कि पलटू बनिया का सारा गुस्सा प्रेम में परिवर्तन हो गया। उसे बड़े ही आश्चर्य से पूछा कि तुम कौन हो और इतनी रात को शोर क्यों मचा रहे हो। वो चारों बिना कुछ कहे पलटू बनिया के घर के अंदर घुस गए और उन्होंने कहा कि हमें राम प्रसाद जी ने भेजा है और हमने पीताम्बरा ओढ़ा हुआ है, इसे कोने में 1600 रुपये बंधे हुए हैं, निकालो और गिनो।
दोस्तों, ये वो समय था जब आना और पैसा चलता था। 1600 रुपये उस समय बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी। जल्दी जल्दी पलटू ने उस पीताम्बरा का कोना खोला और उसमें सच में चांदी के 1600 सिक्के निकले। अब प्रश्न भरी दृष्टि से पलटू बनिया ने उन बच्चों को देखने लगा। तब बच्चों ने कहा कि इन पैसों का राशन तुम कल आश्रम भिजवा देना। अब पलटू बनिया को शर्म आ गई। अब पलटू बनिया सोचा कि आज मैंने महंत जी को राशन नहीं दिया, इसलिए वो नाराज़ हो गए, इसलिए उन्होंने इतने सारे पैसे भिजवा दिए। पलटू बनिया ने उन बच्चों के सामने हाथ जोड़कर कहा कि अगर मैं महंत जी को पूरी दुकान उठाकर भी दे दूंगा तब भी ये पैसे बहुत ज़्यादा हैं, पता नहीं इतने का सामान देते देते कितना समय लग जाएगा। बच्चों ने कहा कि ठीक है, आप थोड़ा थोड़ा करके राशन रोज़ आश्रम भिजवा दिया करना, लेकिन आज के बाद कभी भी राशन के लिए मना मत करना। अब पलटू बनिया को इतनी शर्म आई जैसे ही किसी ने उसे ज़मीन में गाड़ दिया हो। अब पलटू बनिया हाथ जोड़कर बोला कि ठीक है, जैसे महंत जी की आज्ञा। इतना कहकर और सुनकर बच्चे वहां से चले गए। लेकिन जाते जाते पलटू बनिया का मन भी ले गए। उधर सवेरे सवेरे मंगला आरती के लिए जब पुजारी जी ने मंदिर के पट खोले तो देखा तो भगवान का पीताम्बरा गायब है। उन्होंने ये बात राम प्रसाद जी को बताई और सबको लगा कि रात को कोई पीताम्बरा चुरा के ले गया है। दोस्तों, जैसे ही थोड़ा सा दिन चढ़ा, पलटू बनिया गाड़ी में सामान लदवा के किताब भाव से और हाथ जोड़े हुए राम प्रसाद जी के पास पहुंचा और उनके चरणों में गिरकर क्षमा मांगने लगा। अब राम प्रसाद जी को कुछ मालूम था नहीं, तो उन्होंने पलटू बनिया से पूछा, अरे भाई क्या हुआ और किस बात की माफ़ी मांग रहे हो? तब पलटू बनिया उठा और उसने कहा कि महाराज, आपको रात को पैसे भिजवाने की क्या जरूरत थी? पलटू बनिया ने कहा कि मैं आपसे कान पकड़ के माफ़ी मांगता हूँ, आज के बाद कभी भी राशन के लिए मना नहीं करूँगा। ये रहा आपका पीताम्बरा। वो बच्चे लेके आए थे, बहुत ही प्यारे बच्चे थे, रात को पैसे लेके आ गए। अगर बुरा न मानो तो मैं उन बच्चों को देखना चाहता हूँ। जब राम प्रसाद जी ने पीताम्बरा देखा तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारे मंदिर का ही पीताम्बरा है जो कि गायब हो गया था। अब राम प्रसाद जी ने उस बनिया से इस पीताम्बरा के बारे में पूछा, तब बनिया ने रात की पूरी घटना सुना दी। अब राम प्रसाद जी भागे भागे मंदिर के अंदर गए और प्रभु के चरणों में गिरकर रोने लगे और उन्होंने कहा कि हे भक्तवत्सल, आज आपको मेरे कारण कितना कष्ट उठाना पड़ा। मैं जीवन भर आपकी सेवा करी, लेकिन आपने मुझे दर्शन नहीं दिए और उस बनिया को आप दर्शन देने पहुंच गए। जब पलटू बनिया को पूरी बात का पता चला तो उसका हृदय भी धक से हो गया। जिन्हें वो सरहान बालक समझ रहा था वो त्रिभुवन के नाथ थे। अरे मैं तो उनके पैर भी नहीं छू पाया। अब तो वो दोनों लोग बैठकर रोने लगे। इसके बाद कभी भी आश्रम में राशन की कमी नहीं हुई। आज तक वो संत सेवा होती आ रही है। इस घटना के बाद पलटू बनिया को बैराग हो गया और वो पलटू बनिया ही बाद में पलटू दास जी के नाम से विख्यात हुआ।
अब राम प्रसाद जी की व्याकुलता हर क्षण बढ़ती जा रही थी। भगवान को शयन कराने के बाद जब वो भजन गाने बैठे तो मूर्छित होकर गिर गए। दोस्तों, संसार के लिए वो मूर्छित थे, किंतु मूर्छा अवस्था में ही उन्हें पत्नी सहित चार भाइयों के दर्शन हुए। उसी दर्शन में श्री जानकी जी ने उनके आंसू पोंछे और अपनी उंगली से उनके माथे पर बिंदी लगाई, जिसे सदैव ही उन्हें अपने मस्तक पर धारण करके रखा। इसी के बाद उनके आश्रम में बिंदी वाले तिलक का प्रचलन हुआ। वास्तव में प्रभु चाहे तो ये अभाव, ये कष्ट भक्तों के जीवन में कभी ना आए, परंतु प्रभु जानबूझकर इन्हें भेजते हैं ताकि इन लीलाओं के माध्यम से जो अविश्वासी जीव हैं वे सतर्क हो जाएं और उनके हृदयों में भी विश्वास उत्पन्न हो। दोस्तों, श्री राम प्रसाद जी को श्री रामचंद्र जी और उनके तीनों भाई एवं जानकी माता जी के दर्शन हुए थे। दोस्तों, कहने का तात्पर्य यह है कि अगर मन में ईश्वर के प्रति श्रद्धा है और विश्वास है तो आप कितनी भी परेशानी में क्यों ना हो, ईश्वर कहीं ना कहीं आपकी आंखें जरूर मदद करता है या फिर किसी के माध्यम से आपकी मदद करवा देगा। दोस्तों, अगर ये कंटेंट आपको यूज़फुल लगा हो और लगा कुछ सीखने को मिला हो तो इसी वक्त इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह यूज़फुल कंटेंट प्रतिदिन बनाते रहते हैं। जय श्री राम।
मेरे प्रभु श्री राम की, मेरे प्रभु श्री राम की सबसे ऊंची शान है, शान है, शान है। भारत का बच्चा बच्चा, भारत का बच्चा बच्चा मेरा राम पे कुर्बान है।